Dear students, welcome back. I am very happy कि चलिए कुछ दिन बाद एक वीडियो लेकर के फिर से UGC-NET के theme wise past year paper analysis. आज हम लोग चर्चा कर रहे हैं International Relation, और ये जो थीम वाइज है ये 2023 में जो चार पेपर हैं, कैसे मार्च में एग्जाम होता है दो पेपर, शिफ्ट वन शिफ्ट टू, फिर दिसंबर जून में होता है 2023 में शिफ्ट वन शिफ्ट टू, तो चार पेपर हमें मिलते हैं। और आपको पता है कि आईआर में करीब 18 से 20 क्वेश्चन होते हैं। सो एक तरह से इसमें आपको 80 से ज़्यादा क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे और वो हर पार्ट ऑफ सिलेबस से है। इनफैक्ट केवल इन्हीं क्वेश्चन को कई बार पढ़ के और ये समझ करके कि क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं, आप आईआर की तैयारी को शुरुआत कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Let us begin UGC NET theme wise past year question analysis 2023 paper, four papers on international relation which will be useful for all the competitive exam in which pol science domain is concerned. इससे पहले कि हम लोग क्वेश्चन आंसर का दौर करें शुरू, आपको जानना आपका अधिकार है और मेरा कर्तव्य बताना है कि एक बहुत ही ब्यूटीफुल जर्नी मेरे साथ कुछ स्टूडेंट ट्रेवल कर रहे हैं for December cycle of UGC NET, जिसमें मैं खुद उनको टेस्ट सीरीज के थ्रू जो है वो सारी चीज़ें बताने की कोशिश करता हूं जो UGC-NET के लिए रिक्वायर्ड है, उस पर डिस्कशन होती है और तमाम तरह की बातें होती है, स्ट्रैटेजी, कैसे पढ़ना चाहिए and other life skills and all whatever I can share. आप उसको काउंसलिंग कह सकते हैं। यदि इस जर्नी का आप पार्ट बनना चाहते हैं, आप ये पूछ सकते हैं कि सर ये बैच तो पहले ही शुरू हो गया है तो मुझे अभी ज्वाइन करने से कैसे होगा। इसमें देर से ज्वाइन करने से कोई नुकसान इसलिए नहीं है कि जितने भी टेस्ट पेपर अभी तक लिए गए हैं करीब 18, वो आपको वहां पे बोथ ऑफलाइन ऑनलाइन आपको मिलते हैं, आप आराम से उसको जो है ले सकते हैं। इसके अलावा एक्सप्लेनेशन ऑलरेडी जो टेस्ट हो चुके हैं उसके भी आपको पीडीएफ मिल जाते हैं, सारे रिसोर्सेज जो ग्रुप में शेयर किए गए हैं वो भी मिल जाते हैं, और सभी जो काउंसलिंग सेशन है या डाउट क्लियरिंग सेशन उसकी रिकॉर्डेड वीडियो भी मिल जाती है। तो आप कुछ भी नुकसान आपका नहीं होता, नुकसान केवल समय का है कि आपको ये सारी चीजें कम समय में देखनी पड़ती है, लेकिन आपको मिलता है वही कुछ जो पहले जो स्टूडेंट ने ज्वाइन किया है, आपको उनको कम समय में पूरा करना होता है क्योंकि आप देर से ज्वाइन कर रहे हैं। इसकी कुछ डिटेल यहाँ पे दी गई है, ज़्यादा डिटेल यदि आपको लेनी है और इसकी प्राइस एंड ऑल तो आप रजिस्टर कर सकते हैं इस मेल आईडी पे, फिर आपको बताया जाएगा डिटेल और गाइड किया जाएगा। यदि आप रिसोर्सेज तलाश रहे हैं पॉल साइंस हेल्प डोमेन में कॉम्पिटिटिव एग्जाम के, UGC-NET के लिए जो बेस्ट रिसोर्स है UGC-NET की गाइड है, यहाँ लिंक दी गई है, इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, and CUET PG and others के लिए ये तीन बुक है, इसको जरूर आपको देखना चाहिए।
ये है UGC-NET की International Relation की सिलेबस। इसमें दो यूनिट आते हैं, यूनिट फाइव है International Relation, आप देख सकते हैं approaches to study of international relation है, मतलब जो थ्योरी है, कॉन्सेप्ट एंड थ्योरी दो पोर्शन में हो गई। देन कॉन्फ्लिक्ट एंड पीस है, यूनाइटेड नेशन पे सब कुछ आपको जानना है, and political economy of international relation जानना है, इसमें globalisation, global governance, Bretton Woods and all आती है। रीजनल ऑर्गेनाइजेशन भी जो यहाँ दिए गए हैं वो तो जरूर ही जानने हैं, एंड कंटेम्प्रेरी चैलेंजेस जो है वो। देन सेकेंड यूनिट जो इसे कंसर्न रखता है वो इंडियाज फॉरेन पॉलिसी है, जिसमें कि perspective on India's foreign policy है, देन नॉन अलाइंड मूवमेंट है, इंडिया का रोल उसमें है, India's relation with major powers है, India's engagement with multipolar world है, इंडिया अभी जो जी ट्वेंटी हुआ है उसका एग्जाम्पल है, इंडियाज रिलेशन विथ नेबरहुड है, और India's negotiation strategy in international regime है, एंड देन कंटेम्प्रेरी चैलेंजेस क्या है इंडियाज फॉरेन पॉलिसी के, ये भी इसमें आपको पढ़नी है। यहाँ पे आप सोचते होंगे कि सर सिलेबस पे इतना जोर क्यों देते हैं, क्योंकि आप लोग को अच्छी तरह पता होना चाहिए क्वेश्चन UGC-NET के या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो स्टैंडर्ड होता है, नॉन स्टैंडर्ड की बात छोड़ दीजिए, वो सिलेबस से ही होता है, सिलेबस के बाहर नहीं होता। जैसे फॉर एग्जाम्पल यदि इसमें लिखी है इंडियाज रिलेशन विथ यूएसए और आपको ये पूछते हैं कि open sky policy India US के बीच में कब साइन हुई थी, ये कोई ये डिफिकल्ट जरूर हो सकता है, लेकिन ये अर्बिट नहीं है बिकॉज ये सिलेबस से ली गई है। यदि आपको गुजराल डॉक्ट्राइन पूछते हैं तो डायरेक्टली सिलेबस से पूछ रहे हैं, यदि लुक ईस्ट पॉलिसी पूछ रहे हैं, लुक वेस्ट पॉलिसी पूछ रहे हैं, डायरेक्टली सिलेबस से, और आप देखेंगे सब क्वेश्चन पूछे गए हैं। इंडिया का क्या नाता है, इंडिया फाउंडिंग मेंबर है यूनाइटेड नेशन में, कितने मेंबर थे, किसने इंडिया की तरफ से यूनाइटेड नेशन चार्टर पे साइन किया एंड ऑल, ये सब सब जो है सिलेबस से लेके ये पूछते हैं, तो इसलिए सिलेबस को गौर से देखिए। अब आइए सबसे पहले हम लोग दिसंबर 2022 साइकिल, जिसकी कि एग्जाम मार्च 2023 में होती है, उसके शिफ्ट वन के पेपर को केवल उन्हीं क्वेश्चन को देखते हैं जो International Relation थे। ये मैंने कल आउट करके, मतलब पिक करके निकाला है आपके लिए डिस्कशन के लिए। लेट अस सी, करीब 18 से 20 क्वेश्चन लगभग हैं। Which of the following act is also known as Hyde Act? अब ये क्वेश्चन थोड़ा आपको डिफिकल्ट लग सकता है, लेकिन यहाँ पे आप आइए कि जितनी जो इंडिया यूएस न्यूक्लियर डील हुई थी 2008 में, मनमोहन सिंह थे, बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल टर्मोइल भी हुआ था। ये डील क्या था कि इंडिया ने जब पोखरण टेस्ट किया था, सेकंड पोखरण टेस्ट, तब से ये हुआ था कि इनको एक तरह से बैन कर दिया गया था, न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप में तो कभी शामिल नहीं किया गया। यूएस ने इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाए थे। बाद में जब रिलेशन हम लोग काफ़ी अच्छे हुए तो यूएस ने कहा कि ठीक है, आपको हम सिविलियन न्यूक्लियर जो पावर प्लांट है उसके लिए अब आपको हम सप्लाई करना शुरू करेंगे, लेकिन इसकी कुछ शर्तें रहेंगी। उसको यूएस इंडिया न्यूक्लियर डील कहा गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट था इंडिया के एनर्जी सिक्योरिटी के लिए और एक तरीके जो सैंक्शंस लगे हुए थे उसको हटाने के लिए। उसके तहत जो है बहुत सारे चेंजेज एक्ट पास हुए। सबसे पहले तो वन टू थ्री एग्रीमेंट साइन हुआ। ये वन टू थ्री इसलिए कहते हैं कि वहाँ पे जो एक्ट थी वो 194 की एटॉमिक एनर्जी एक्ट, उसके तहत जो 123 सेक्शन था उसको अमेंड करना पड़ा था यूएस को, हाइड एक्ट को पास करना पड़ा था जो यहाँ पे लिखा हुआ भी है, इसके बारे में यहाँ डिटेल है। और इसके अलावा एक और एक्ट 2008 में पास किया गया, United State India Nuclear Cooperation Approval and Non Proliferation Enhancement Act, ये भी पूछा जाता है। और ये डील कब हुई थी, 2008 में हुई थी, ये भी पूछा जाता है। हाइड एक्ट जो है 2006 में पास हुआ था, जिसने कि फैसिलिटेट किया कि ये एग्रीमेंट हो पाए। तो इससे रिलेटेड जितने भी यूएस इंडिया जो न्यूक्लियर डील से रिलेटेड एक्ट एंड इवेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। तो ये क्या हो जाएगा, India US Peaceful Atomic Energy Cooperation Act कह सकते हैं। Which of the following are principles of Panchsheel? ये बहुत आसान इसलिए कि पंचशील के जो पांच प्रिंसिपल हैं उसमें ये पांचों है जो लिखा गया है, आप पढ़ सकते हैं। Mutual respect for each other's territorial integrity, sovereignty, mutual non aggression, equality and cooperation for mutual benefit, equal existence. लेकिन interference in each other's affair करके इन्होंने इस क्वेश्चन को खासा खासा आसान बना दिया है, क्योंकि सी हो ही नहीं सकता है, ये तो आउटलैंडिश है। तो सी कट गया, सी कट गया, सी कट गया, तो आपका ए बी डी केवल बच जाता है। तो इक्वल एग्जिस्टेंस नाम की कोई चीज इसमें थी भी नहीं, तो ए बी डी जो है उसका पार्ट बन जाता है। ये क्वेश्चन इसलिए इजी हो जाता है बिकॉज ऑफ सी ऑप्शन, जो कि डेफिनेटली रॉन्ग है। When did a female police personnel from India took up part in first ever peacekeeping operation by females? यहाँ पे तो छूटा हुआ है, इसका यहाँ पे डिटेल दिया गया है। ये लाइबेरिया में जो यूनाइटेड नेशन की मिशन, पीस कीपिंग मिशन हुई थी ऑल फीमेल, उसमें इंडिया ने पार्टिसिपेट किया था जनवरी 2007 में। ऑफ कोर्स ये सब डिफिकल्ट याद रखना है, लेकिन आउट ऑफ सिलेबस नहीं है, क्योंकि यूनाइटेड नेशन के बारे में तो सब जानना है आपको। एक्सटेंडेड नेबरहुड जो कॉन्सेप्ट होता है कहीं कहीं का भी, इसका मतलब है कि हमारा नेबरहुड से बगल में, तो उस पर यह पूछ रहा है कि ये कौन सा पार्ट जो है एक्सटेंडेड नेबरहुड नहीं कहा जा सकता है इंडिया का। स्वेज कैनल पास में है, अरब वर्ल्ड के बगल में। साउथ चाइना सी भी हमारे पास में है, साउथ ईस्ट एशिया के बगल में। आ, एशिया पैसिफिक तो बिल्कुल है, हम उसके पास हैं, पार्ट है Indo Pacific and all, Indian Ocean and Pacific Ocean. तो एक ही बच जाता है ईस्टर्न अफ्रीका, जो कि थोड़ा दूर है, जिसको कि नेबरहुड, एक्सटेंडेड नेबरहुड कहना थोड़ा डिफिकल्ट है इन सब के कंपैरिजन में, इसीलिए ये ऑड वन आउट है। Foreign Minister of India S. Jaishankar has summarized India's approach to multilateral action in anchored in 5S. ये जो 5S है ये बहुत फेमस हुआ क्योंकि यूनाइटेड नेशन में जयशंकर अभी भी उन्होंने भाषण दिया बहुत अच्छा, कनाडा इंडिया के रिलेशन पे आपको पता होना चाहिए जो अभी रिसेंट इवेंट हुई है। और उस समय भी इन्होंने एक दो साल पहले दिया था 5S कि हमारी जो International Relation में जो अप्रोच होगी वो it will comprise of five S: सम्मान, संवाद, सहयोग, शांति एंड समृद्धि। इंग्लिश में कहें तो respect, dialogue, cooperation, peace and global prosperity. तो इसमें से जो नहीं है वो हार्मनी है, सामंजस्य जो है इसमें नहीं है। तो ये तो थोड़ा डिफिकल्ट जरूर है लेकिन इंपॉर्टेंट है जानना।
In which conference the decision to set up World Bank was taken? ये सब लड्डू टाइप का क्वेश्चन है। ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस, इसी में आईएमएफ भी सेटअप करने का डिसीजन हुआ था। और एक और ऑर्गेनाइजेशन आने की बात थी, इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जो कभी आ नहीं पाया, वो भी ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस में डिस्कस हुई थी। डब्ल्यूटीओ जो है वो इससे नहीं निकला, वो गैट से निकला था। गैट इटसेल्फ जो है यूएन की एक एजेंसी थी, general agreement of on trade and tariff and trade, तो उससे डब्ल्यूटीओ निकला। In which year was the United Nation setup? ये सब तो ऐसे लड्डू क्वेश्चन, इसको लपक लेनी चाहिए, आप लोग सबको पता है। Who coined the term containment? ये भी अब आसान क्वेश्चन है मार्केट में। जब मैं कहता हूँ मार्केट में, मतलब जो ये क्वेश्चन की जो बाजार है उसमें यदि आप डुबकी लगाते हैं, जैसे मैं तो लगा रहा हूँ कि पिछले कई सालों से, तो अब ये सब क्वेश्चन जो है आपको रन ऑफ द मिल है। एक समय में आप यदि नया नया तैयारी कर रहे हैं, या मैंने जब नई नई तैयारी करानी शुरू की थी, तो ये सब बहुत नॉवेल क्वेश्चन होता था। लेकिन जॉर्ज एफ कीनन जो हैं वो कंटेनमेंट पॉलिसी के आर्किटेक्ट हैं। ये एक डिप्लोमेट थे जॉर्ज एफ कीनन, जो कि हैरी ट्रूमैन के टाइम में काफ़ी इन्फ्लुएंशियल थे। ये एम्बेसडर बनाए गए थे यूएस के यूएसएसआर में, और उन्होंने ये महसूस किया था कि यूएसएसआर किस तरीके से अपने टेंटिकल्स जो है पूरी दुनिया में फैला रहा है, तो उसको रोकने के लिए उन्होंने कहा था, हैरी ट्रूमैन को सलाह दिया कि कंटेनमेंट पॉलिसी यूएस को भी एक काउंटर पॉलिसी लानी चाहिए। इसके लिए उन्होंने एक आर्टिकल लिखा था, आर्टिकल एक्स, एक्स आर्टिकल, और अपने नाम उन्होंने अपना एक्स दिया था, स्यूडो नेम दिया था। तो ये भी पूछा जाता है कि किसने स्यूडो नेम एक्स से जो है आर्टिकल लिखते थे, और इनका ये जो आर्टिकल था वो था the sources of Soviet conduct. तो जॉर्ज एफ कीनन जो है बहुत ही फेमस है। यहाँ पे अल्फ्रेड स्वेवी दिखते हैं, इन्होंने क्वाइन किया था थर्ड वर्ल्ड, जो हम लोग थर्ड वर्ल्ड कहलाते हैं। जॉर्ज मार्शल दिखते हैं, जॉर्ज मार्शल के ही नाम पे मार्शल प्लान जो यूरोपियन रिकवरी एक्ट 1948, जिसमें कि करीब 13 बिलियन यूएस डॉलर उस समय में दिया गया था, जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर से ढह गया था वेस्टर्न यूरोप, उसको रीबिल्ड करने के लिए उसको मार्शल प्लान कहते हैं। मार्शल प्लान उस समय में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, मतलब सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मतलब कहें तो फॉरेन मिनिस्टर, तो उनके नाम पे ये है। Who categorize India as a responsible state with advanced nuclear technology? अब ये क्वेश्चन एकदम खासा अर्बिट आपको लग सकता है, लेकिन इसको गेस बहुत ही ऐसा नहीं, बहुत आसान गेस है, लेकिन आप गेस इस तरह से कर सकते हैं कि ये जब न्यूक्लियर डील की बात हो रही थी, वन टू थ्री एग्रीमेंट अभी मैंने आपको डिस्कस किया, उस समय यूएस के प्रेसिडेंट जॉर्ज डब्ल्यू बुश थे, ऑफकोर्स जूनियर, उनके फादर भी बुश सीनियर भी प्रेसिडेंट थे, उन्हीं के टाइम में ये न्यूक्लियर डील साइन हुई थी। तो वो काफ़ी जो है इस बात को अपने यहाँ जस्टिफाई करते थे कि भाई हमें करने दो इनसे सिविल, सिविल न्यूक्लियर डील, क्योंकि इंडिया एक रिस्पॉन्सिबल जो है न्यूक्लियर स्टेट है, क्योंकि इंडिया ने एनपीटी और सीटीबीटी साइन नहीं किया था। इसके चलते वहां पे बहुत अपोजिशन होता था कि इंडिया के साथ क्यों न्यूक्लियर डील हम लोग साइन करें। तो प्रेसिडेंट बुश आप गेस कर सकते हैं।
Which of the following statement are true in the ecological approach? तो ये क्यों मैंने लिया है, क्योंकि इन्वायरमेंट इकोलॉजी भी आपका इसके पार्ट में है कंटेम्प्रेरी चैलेंजेस में। यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे इंफॉर्मेशन ये दे रहे हैं। यदि यहाँ पे आप आए ऑप्शन में तो दो सही हैं या तीन सही हैं। इकोलॉजी जो है ग्रीक रूट है, ठीक है। इकोलॉजी का जो मायने मतलब जो रूट वर्ड है वो ग्रीक से आता है। अर्नस्ट हैकल, हैकल, हैकेकल जैसे पढ़ ले, इन्होंने टर्म किया था क्वाइन इकोलॉजी, ये बिल्कुल सही है, इसको याद भी कर लीजिए। यदि आप ये याद कर रहे हैं तो यहाँ ये भी याद कर लीजिए कि आर्ने नाइस जो है इन्होंने क्वाइन किया डीप एंड सैलो इकोलॉगिज्म, ये भी बहुत जगह पूछा जाता है। इसके मायने क्या होता है आगे मैं आपको बताऊंगा। अब यहाँ ये दो जो है ए और बी यदि सही है मान लीजिए, तो ए बी किस में है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं, केवल एक ही में है, तो आपको कुछ सोचना ही नहीं है, सी अपने आप सही हो गया कि Henry Dobson make a distinction between environmentalism and ecologism. अब ये आपको पता है नहीं पता है कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ये anyway by the structure of this option ये सही है, तो इसको रट लीजिए कि Henry Dobson made a distinction between environmentalism and ecologism. Which of the following are strengths of globalization? ये कॉमन सेंस का ये सब क्वेश्चन है, लेकिन ये क्वेश्चन इनवैलिड इसलिए हो जाता है क्योंकि यदि आप इसको पढ़ेंगे, चलिए मैं जल्दी जल्दी पढ़ देता हूँ। Promotes free trade of goods and services among the nation, बिल्कुल सही है। Strengthen the market economies of the developing world, ये भी सही है, ठीक है। Promote socio economic interaction between the country, सही है। Increases economic disparity between rich poor, ये सही है, ये हर कोई जानता है और इसका स्टैटिस्टिकल एविडेंस है कि ग्लोबलाइजेशन ने इनइक्वलिटी वर्ल्ड में बढ़ाई है, तो ये भी सही है। It does not promote human and cultural interaction between nation, ये गलत है, तो इसका मतलब ए बी सी डी होना चाहिए, लेकिन ऐसा कोई ऑप्शन ही नहीं है, इसीलिए इसका इनवैलिड हो जाता है। इसको छोड़ के बाकी सब सही है। What are the core values of India's foreign policy? ये देखिए कैसे सिलेबस से सीधा पिक करते हैं, वहां फॉरेन पॉलिसी के कोर वैल्यूज कहे गए, यहाँ पूछा गया है। अब यहाँ देखिए तो चार सही हैं या तीन सही हैं, तो एक दो गलत तो हैं ही। तो क्या गलत है देखिए, टेरिटोरियल एक्सपेंशन हमारा जो है कभी फॉरेन पॉलिसी का पार्ट नहीं हो सकता, ये आउटलैंडिश है, कोई कंट्री कह भी नहीं सकता कि मेरा टेरिटोरियल एक्सपेंशन, क्योंकि टेरिटोरियल इंटीग्रिटी दूसरे कंट्री का यदि आप नहीं मानते हैं तो आप एक लेजिटिमेट स्टेट ही नहीं है, इसलिए ये डी नहीं होगा। तो डी इसमें है, डी इसमें है, इसमें है, तो ए बी सी। आप देखिए एलिमिनेशन टेक्निक कैसे काम करती है, आप बात बाकी ए बी सी को रट लीजिए। Which of the following are not the features of cold war? Again देखिए केवल दो ही सही है, तो दो गलत है, तो नॉट द फीचर्स आपको खोजना है। There was a nuclear arm race था, तो ए तो हो नहीं सकता है, तो ए जिसमें भी हटा दीजिए, तो ये तो हो नहीं सकता है। There was a propaganda war, propaganda war भी था, तो बी भी नहीं हो सकता है, बी हटा दीजिए, तो एक ही बचा सी एंड डी। और वैसे भी जब दो नहीं हो सकता है तो दो बाकी होगा। There was economic blockade against non aligned countries, यस, थोड़ा बहुत था भी। The third was not, sorry, not the feature. Yes, economic blockade, वही मैं कंफ्यूज करता हूँ, नॉन अलाइड कंट्री को इकोनॉमिक ब्लॉकेड करेंगे। The third world countries were directly involved, नहीं, थर्ड वर्ल्ड कंट्री अधिकतर नॉन अलाइंड मूवमेंट में थे, तो ये दोनों उसमें नहीं था, ठीक है। एजर्सन रीजन आपको पता है क्या होता है, दो स्टेटमेंट होते हैं और फिर दोनों को जज करना होता है कि अपने आप में वो सही है कि नहीं, और जो रीजन है वो उसको एक्सप्लेन कर रहा है या नहीं एजर्सन को। तो ever since the end of World War Two, international environment has been dominated by the American relation with the Soviet Union characterized as Cold War. ये तो बिल्कुल सही है। रीजन कहता है the Cold War coloured not only American and, Hindi में पढ़ देता हूँ, ये कहता है कि ये केवल अमेरिका और का रिलेशन सोवियत यूनियन और उसके अलाय से ही वो इफेक्ट नहीं करता था कोल्ड वॉर, लेकिन जो सोवियत यूनियन का जो रिलेशन था अदर नॉन अलाइंड नेशन से, इन सबसे भी यूएस का in third world non aligned country से कैसा नाता होगा, ये सब इस पे डिपेंड करता था कि रूस से कैसा उसका नाता है, सोवियत यूनियन से कैसा नाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यदि इंडिया सोवियत यूनियन की तरफ थोड़ा झुक गया फ्रेंडशिप ट्रीटी करके तो अमेरिका थोड़ा नाराज हो गया, लाइक this. तो बिल्कुल सही है, ये एक्सप्लेन करता है इसको, तो ए ऑप्शन जो है सही है। अब यहाँ पे देखिए ये थोड़ा आसान क्वेश्चन होता है, केवल दो स्टेटमेंट होते हैं, आपको ये देखना है कि दोनों सही है दोनों गलत हैं, एक सही है गलत है। तो problem of global environment change could not have a could not have existed without modern technologies and population density. सही है, ये दोनों नहीं यदि हो तो हमारा ये प्रॉब्लम शायद नहीं होता क्लाइमेट चेंज का, एनवायरमेंटल चेंज का। Problem of climate change are difficult to address because they involve both intra and intergenerational collective action problem. Collective action problem है, आप क्या प्रदूषण को अपने बाउंड्री पर रोक सकते हैं? यदि एक कंट्री फॉसिल फ्यूल जला रहा है तो पूरी दुनिया को इससे अफेक्ट होता है। इसके अलावा ये इंटर जनरेशन है, ये जनरेशन यदि रिस्पॉन्सिबल नहीं हुआ तो आगे आने वाले जनरेशन इसको झेलेगा। तो दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो इसका ऑप्शन वन सही होता है, दो बोथ स्टेटमेंट करेक्ट। अब यहाँ पे देखिए अगेन दो स्टेटमेंट है, बोथ आईएमएफ एंड आईबीआरडी। आप देख के कंफ्यूज मत हो, इसी को वर्ल्ड बैंक आप कह लीजिए। वर्ल्ड बैंक ग्रुप में पांच इंस्टीट्यूशन, उसमें से एक आईबीआरडी है। क्या है? International Bank for Reconstruction and Development, have headquarter in Washington. दोनों का जो है रोड के इस साइड इस साइड वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ का वॉशिंगटन में हेडक्वार्टर है। India's vote share in the IMF is ten percent. ये आप गेस कर सकते हैं कि इतना हाई तो हो नहीं सकता है। इंडिया का लगभग पौने तीन परसेंट है, आप यहाँ देख सकते हैं। चाइना का छः साढ़े साढ़े छः परसेंट के आसपास और अमेरिका का साढ़े सत्रह परसेंट। इसमें जो यहाँ पढ़ सकते हैं कि वोटिंग जो पावर होती है वो कितना आप उसमें फंड कंट्रीब्यूट करते हैं उसी के रेशियो में होती है। चूँकि इंडिया कम फंड कंट्रीब्यूट करता है इसलिए इसका पौने तीन परसेंट है, तो ये रॉन्ग है। तो वन सही है और टू जो है रॉन्ग है।
ये बहुत आसान इसलिए है कि ये एक से ही हो जाता है। जैसे शिमला एग्रीमेंट आपको पता है कि इंदिरा गांधी के टाइम में 1972 में इंडिया पाकिस्तान के बीच में हुई थी आफ्टर द बांग्लादेश वॉर, जिसमें 1971 में जीता था इंडिया। तो बी का वन और इसी से ये क्रैक हुआ था। तो सब सुपर सुपर इजी है, बाकी मिला लीजिएगा। ये भी उतना ही इजी है। बांडुंग समिट आपको पता है कि जिसको एफ्रो एशियन समिट कहते हैं, वो एक एक प्रीकर्सर बन गया था, प्री इवेंट जो कि नैम में कन्वर्ट हुआ। तो ए का वन और ए का वन एक ही में है, तो सुपर इजी है। Belgrade was the first NAM summit, New Delhi summit, और आप मिला सकते हैं इसको, पढ़ भी सकते हैं कि ये क्या था, लेकिन इस इसको आपको क्रैक करने में तो बस एक से ही हो जाता है। Arrange the concept in chronological order according to evolution. ये क्वेश्चन बहुत ही कॉन्सेप्चुअल है और आपको जानना चाहिए। आ, ये है, मैं मैं पहले इसको मैं भी कंफ्यूज हुआ था, लेकिन मैंने फिर थोड़ी इसमें रिसर्च की तो मुझे समझ में आया कि ये क्वेश्चन सही है, इसका आंसर भी सही है। देखिए, सबसे पहले जो है लीगल सॉवरेंटी का कॉन्सेप्ट आता है, जो कि वेस्टफेलियन ट्रीटी से आता है कि आप लीगल सॉवरेन है, मतलब कि आपको एक तरह से इंटरनेशनल लॉ में आपको सॉवरेन तब माना जाता है जब हर कंट्री कहती है कि आपको अपने टेरिटरी पे पूरा अख्तियार है, कोई उसको आपको दखल नहीं करेगा, और आप जो वहां पे अथॉरिटीज को सॉवरेन माना जाता है उसी से कोई भी स्टेट जो है निगोशिएट करेगा। तो लीगल सॉवरेंटी सबसे पहले आती है। फिर जो है पॉलिटिकल सॉवरेंटी का कॉन्सेप्ट आता है, जिसमें ये होता है कि यहाँ पढ़ भी लीजिएगा, जो कि डोमेस्टिक एरिना में आप सॉवरेन हैं, आप डोमेस्टिक पॉलिसी बना सकते हैं, आप कॉन्स्टिट्यूशन या जो भी वहाँ पे नीति निर्धारण है उसके तहत आप लेजिटिमेट गवर्नमेंट हैं या लेजिटिमेट आपके पास में सत्ता है। फिर तब पॉपुलर सॉवरेंटी का कॉन्सेप्ट आता है कि पीपल जो है असली सॉवरेन है। और लास्ट में प्लूरल सॉवरेंटी आता है, जो प्लूरलिज्म का एक पार्ट है, जिसमें यह है कि सॉवरेंटी डिस्ट्रीब्यूटेड है डिफरेंट ग्रुप्स, कम्युनिटी, कोई एक अथॉरिटी इवन स्टेट उसमें सत्ता सब सार्वभौम सत्ता निहित नहीं है। सबसे लास्ट में है। तो ए से शुरू होगा, डी से अंत होगा, और ऐसा केवल एक ही ऑप्शन है जो ए से शुरू होता है डी से, इसलिए यही करेक्ट है। इसको पढ़ भी लीजिए। अब यहाँ पे ये जो है इसको मैं करने नहीं जा रहा हूं, क्योंकि ये जो joint exercise conducted by Indian Air Force इतना अर्बिट है, आगे तो पूछा नहीं जाएगा इसका नेम और कब हुआ है, तो इसको तो आप खोज के खुद कर लीजिए, आपके लिए टास्क है, मैं छोड़ जाता हूँ आपको। यहाँ पे है कि जो ब्रिक्स समिट हुई है उसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना, इसलिए मैं सारा ब्रिक्स समिट यहाँ पे दे दिया। अभी तक पंद्रह हुई है। ब्रिक्स आपको पता है क्या है, Brazil, Russia, India, China, South Africa. South Africa 2010 में शामिल होती है, 2011 या 10 से कह लीजिए ब्रिक्स कहलाने लगता है। ब्रिक्स का नेम जो है गोल्डमैन सैक जो कंपनी है उसके एक थिंकर, उसका नाम देख लीजिएगा, उन्होंने दिया था, उसे गोल्डमैन सैक पूछा जाता है। ब्रिक्स की अपनी बैंक है जिसको न्यू डेवलपमेंट बैंक अब कहा जाता है। ब्रिक्स का हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ है, संघाई में या बीजिंग में, चेक कर लीजिएगा, मे बी इन संघाई।
इसके अलावा <clears throat> ब्रिक्स की जो रिसेंट बैठकें हुई हैं, केवल फिफ्टींथ ब्रिक्स बैठक जो है वो फिजिकल हुई है जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में, बाकी तीन उसके पहले जो है वर्चुअल हुई थी। यहाँ पे यदि आप देखेंगे तो यूफा जो है उसमें सेवेंथ होता है, तो सबसे पहले सबसे पहले डरबन में होता है, तो सी से स्टार्ट होगा, सी से स्टार्ट होता हुआ एक ही है, फिर यूफा में होता है, फिर जोहान्सबर्ग में और फिर बीजिंग में वर्चुअल समिट। तो आप हमेशा सोच सकते हैं कि वर्चुअल समिट तो कोरोना काल में हुआ होगा, सबसे बाद में हुआ होगा, तो डी से अंत तो खैर तीन में है तो आपको बहुत फायदा नहीं है, लेकिन सी से शुरुआत यदि आप जानते हैं डरबन से तो आप इसको क्रैक कर सकते हैं। थोड़ा डिफिकल्ट लेकिन एक बार याद कर लीजिए। तो डियर स्टूडेंट, आपने देखा कि 22-23 क्वेश्चन, मतलब ह्यूज नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है आपको मार्च में शिफ्ट वन में थे। आपने ये भी देखा होगा कि क्वेश्चन जनरली मॉडरेट थे, इसमें यदि आपने अच्छे से पढ़ाई की हो और आप ठीक से गेस कर सकते हैं तो आप 80% तक जो है इसको सॉल्व कर सकते हैं। मार्च 2023 का जो शिफ्ट टू के पेपर है वो भी आसान डायरेक्शन में है। Let us सी कैसे क्वेश्चन थे। Who among the following said problem solving theory takes the world as it finds it with the prevailing social and power relation and the institutions into which they are organized as the given framework for action? मतलब ये जो दो टाइप की थ्योरी के बीच में विभेद, problem solving theory versus critical theory, ये रॉबर्ट कॉक्स ने किया था। प्रॉब्लम सॉल्विंग थ्योरी जिसको मेन स्ट्रीम थ्योरी कह सकते हैं, like liberalism, neo liberalism, realism, neo realism, ये सब वो हैं जो जैसा सोसाइटी है उसको मान के और फिर उसको कैसे बेटर करें इसकी बात करते हैं। क्रिटिकल थ्योरी लाइक फेमिनिज्म हो, हो गया या पोस्ट मॉडर्निज्म हो गई, क्वियर थ्योरी हो गई, नियो मार्क्सिज्म हो गए, क्रिटिकल थ्योरी जो खुद फ्रैंकफर्ट स्कूल है, ये सब जो है मानते ही नहीं, उसको एक्सेप्ट नहीं करते जो prevailing social and power relation है उसको बदलना चाहते हैं, वो क्रिटिकल थ्योरी है। रॉबर्ट कॉक्स ये खुद एक क्रिटिकल थिंकर माने जाते हैं। Who originally coined the term security dilemma? ये सब बहुत घिसा पिटा क्वेश्चन है। अब जॉन हर्ट्ज, उन्होंने सिक्योरिटी डिलेमा क्या होती है, जैसे दो स्टेट हमारे लीजिए इंडिया पाकिस्तान, दोनों जो है अपने सिक्योरिटी को एक दूसरे के रेस्पेक्ट में बीफ अप करने के लिए, बढ़ाने के लिए, मान लीजिए इंडिया ने कहा कि यदि हम न्यूक्लियर स्टेट बन जाएंगे तो हमारी सिक्योरिटी विस विस जो है पाकिस्तान ऊंची हो जाएगी, तो उन्होंने न्यूक्लियर स्टेट बन गए, लेकिन पाकिस्तान भी तुरंत बन गया डर के मारे। तो इससे क्या हुआ, दोनों की सिक्योरिटी जो है और जो है पिलपिली हो गई एक तरीके से, दोनों की सिक्योरिटी एक दूसरे के रिस्पेक्ट में वैसे ही रही, वल्नरेबल रही। इसको सिक्योरिटी डिलेमा कहते हैं कि आप सिक्योरिटी को इन्हांस करना चाहते हैं लेकिन आपका प्रतिद्वंदी भी उतना ही से कर लेता है, तो फिर ले दे के बात बराबर है कि आप फिर से जो है सिक्योरिटी डिलेमा में पड़ जाते हैं। John Hertz. Who has argued that state seeks to maximize power instead of security? जब ये कोई कहे कि स्टेट पावर मैक्सिमाइजर है ना कि सिक्योरिटी मैक्सिमाइजर, तो वो ऑफेंसिव नियो रियलिस्ट कहलाते हैं। जो ये कहें कि नहीं सिक्योरिटी मेन मीन्स है, पावर तो उसका एक मीडियम है, लेकिन जो एंड है वो सिक्योरिटी को बढ़ाना है, तो वो डिफेंसिव नियो रियलिस्ट कहलाते हैं। तो इसमें से डिफेंसिव, ये वॉल्स डिफेंसिव हैं, बाकी के बारे में तो चलिए ठीक है, लेकिन जॉन मेरसियमर जो है डेफिनेटली ये ऑफेंसिव नियो रियलिस्ट हैं, इसलिए इन्होंने ऐसा कहा होगा। रॉबर्ट जर्विस भी जो हैं वो माने जाते हैं defensive neo realist. With which writer do you associate the phrase anarchy is what states make of it? Of course it is Alexander Wendt. और ये उन्होंने इस पे एसे भी लिखा, बुक भी लिखा। इसका मायने क्या है? ये कंस्ट्रक्टिविज्म के एक तरह से पिता हैं निकोलस ओनफ के साथ में। और इसका मायने ये होता है कि एनार्की रियलिज्म कहता है कि एनार्की के चलते ही जो है आ, हालत वो है International Relation की, जिसकी लाठी उसकी भैंस है, और लोग जो है पावर मैक्सिमाइज करते हैं, लड़ाई होती है, दिस है, टेंशन है, कंफ्लिक्ट है, क्योंकि कोई वर्ल्ड गवर्नमेंट नहीं है। वेंट का कहना है कि ये सब सोशल कंस्ट्रक्शन, आप जैसा समझो एनार्की का वही मायने, एनार्की का कोई गिवन ऑब्जेक्टिव मीनिंग नहीं है, आप जैसा समझो। वेंट कहते हैं कि उसी एनार्की में जो है आप किसी को दोस्त समझते हो और किसी को दुश्मन समझते हो। एनार्की तो है, लेकिन उसी एनार्की में आप किसी के साथ कोऑपरेट कर लेते हो, किसी के साथ झगड़ा कर लेते हो। So anarchy is what states make of it. When did uh, 26/11 terrorist attack in Mumbai takes place? सब जैसे जनरल नॉलेज के क्वेश्चन है, 2008, अब तो कोई भी रट सकता है इसको। वंदे भारत मिशन जो था वो बेसिकली था कि जो इंडियन फंस गए हैं कोविड पैंडेमिक के दौरान, उसको अपने कंट्री में वापस लाना, ये था। तो ठीक है, ये हो सकता है, लेकिन इसमें आधी बात है during pandemic. When did India participate in NAM summit for the first time? Of course, India founding member था, तो फर्स्ट समिट जो है बेलग्रेड में 1961 में होती है, तो वहां वो पार्टिसिपेट करेगा। अब बेलग्रेड कहाँ थी? बेलग्रेड युगोस्लाविया में थी। युगोस्लाविया कहाँ चला गया? वो छह पार्ट में विभाजित विभाजित हो गया, बाल्कनाइजेशन हो गया उसमें, तो Serbia, Kosovo, Croatia, Montenegro, हर्जे Bosnia Herzegovina, ये सब सब स्टेट उससे निकल गए, North Macedonia and all. In which of the following year the Act East Act East policy was announced? अब यहाँ देखिए, ये लुक ईस्ट पॉलिसी नहीं है, तो ये 2014 में जब मोदी जी आए तब ये अनाउंस हुआ। लुक ईस्ट पॉलिसी जो है नरसिम्हा राव के टाइम में 1992 में हुआ था। Look west policy Narendra Modi ji लेके आए। एक्ट ईस्ट पॉलिसी तो आपने देखा नरेंद्र मोदी जी लेके आए। नेबरहुड फर्स्ट भी नरेंद्र मोदी जी लेके आए। और non reciprocal concession to neighbourhood policy जो है, स्मॉल नेबरहुड नेपाल, भूटान, मालदीव, श्रीलंका, इसको हम टिट फॉर टैट या क्विड प्रो क्यू से नहीं तोलेंगे, हम वन साइडेड कंसेशन देंगे कंसेशन देंगे। ये आई के गुजराल पहले जो फॉरेन मिनिस्टर थे, बाद में बहुत थोड़े समय के लिए प्राइम मिनिस्टर बने, इसको गुजराल डॉक्ट्राइन कहते हैं। बहुत पॉपुलर क्वेश्चन, इसलिए मैंने यहाँ दे दिया।
Which of the following UN offices are involved in the promotion and maintenance of international peace? तो आप देखेंगे सिक्योरिटी काउंसिल तो प्राइम ऑर्गेनाइजेशन है, सेक्रेटरी जनरल भी इसमें काफ़ी रोल अदा करते हैं। Agenda for peace, Boutros Boutros Ghali याद कीजिए, ब्राह्मी ब्राह्मी रिपोर्ट जो पीस कीपिंग फोर्स पे थी, कोफी अनान का। जनरल असेंबली भी काफ़ी यूनाइटिंग फॉर पीस रिजोल्यूशन आप याद कीजिए, इसमें यह कहता है कि हम चुप नहीं बैठेंगे यदि सिक्योरिटी काउंसिल में वीटो के चलते कोई इंटरवेंशन नहीं कर पा रही यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, तो हम शांति स्थापित करने के लिए डायरेक्ट एक्शन लेंगे जनरल असेंबली। तो ये तीनों तो है ही, और यहाँ पे कोई चार का ऑप्शन तो है नहीं, तो ये चौथा अपने आप गायब हो जाता है by virtue of the structure of the option. Which are the important conclusion of L Richardson in Statistics of Deadly Quarrels? अब ये एकदम अर्बिट क्वेश्चन है कि अब इस बुक को आपने थोड़ा बहुत इसके बारे में जाना हो, लेकिन कॉमन सेंस से यदि आप देखें तो चूंकि यहाँ पे ना तीन ही ऑप्शन सही है, अब आप देखेंगे तो एक को आपको हटाना है, एक को केवल बस। तो आप जब पढ़ेंगे ना, the problem of war does not arise from the diabolism of one or few state. अब डायबोलिज्म का मायने शायद आप ना समझ पाए, तो डायबोलिज्म का मतलब होता है कि मतलब आप ना, आप जो है डेविल की तरह बिहेव कर रहे हैं, आपके, आप पर भूत छा गया है कह लीजिए, या आप शैतानिक आपका दिमाग हो गया है, या आपका इविल कैरेक्टर हो गया है। तो उस तरीके से यदि आप बिलीव करते हैं तो the problem of war does not arise from the diabolism of one or a few state. तो ये जो है कंक्लूजन, मतलब कि ये कोई ऐसा नहीं कि कोई शैतान बैठा है इसलिए वॉर होता है, ऐसा नहीं है, वॉर बहुत सारे कारणों से होता है, तो ये भी सही है। Desire for revenge was not the case of war during the period, तो इसका मतलब ये था रिवेंज जो है वो कई जगह वॉर का कारण बन जाता है, इसलिए ये स्टेटमेंट की नहीं गलत हो जाता है। इसका मतलब कि सी डी सही हुआ। Contiguity has been an important factor in war, ये देखिए हमेशा होता है। आज रसिया और यूक्रेन क्यों लड़ रहे हैं? क्योंकि दोनों का बॉर्डर कंटिग्यूअस है, कंटिग्यूटी मतलब सटा हुआ है। आज इंडिया चाइना क्यों ताना तानी करते हैं? क्योंकि हम सटे हुए हैं। एक समय हम सटे हुए नहीं थे तो कुछ नहीं था फर्क। आज इंडिया कनाडा जो है इतना ताना तानी हो रही है, लेकिन हमें कोई चिंता नहीं कि इंडिया के साथ कनाडा के साथ हमारा वॉर हो सकता है, क्योंकि हमारा कंटिग्यूटी नहीं है, हमारे हमारे कोई बॉर्डर नहीं मिलता है। तो कंटिग्यूटी वॉर का जो है कौटिल्य के टाइम से वो कौटिल्य भी कहते हैं कि यदि आपका बॉर्डर किसी से सटता है तभी आपका उससे झगड़ा होगा, नहीं तो क्या ताना तानी केवल हो गया, आंख तड़े रहेंगे आप, जैसे इंडिया कनाडा, लेकिन आप झगड़ेंगे नहीं। तो contiguity has been an important factor in war. Nationalism has both induced and prevented war. Nationalism तो वॉर का कारण बना ही है दोनों वर्ल्ड वॉर, और कई बार रोका भी है। नेशनलिज्म के नाम पे जो है आप कई बार आप आप रोकते भी हैं कि अपने नेशन को नुकसान ना पहुंचे, तो आप एक मोरल स्टैंड भी लेते हैं अपने नेशन को बड़ा दिखाने के लिए। तो ये डिफिकल्ट है, लेकिन बहुत मजेदार क्वेश्चन है। इसमें ए सी डी है, बी केवल जो है गलत है। Desire for revenge was also one of the reason for the war.
Which are the institutions that are part of Washington Consensus? ये सब लड्डू क्वेश्चन है। वॉशिंगटन कंसेंसस कंसेंसस जो है वो 10 जो नियो लिबरल डॉक्ट्राइन जो होना चाहिए कि स्टेट पीछे जाए, मार्केट आगे आए, फिस्कल डेफिसिट कम करो, लिबरलाइज करो, प्राइवेटाइज करो, ग्लोबलाइज करो, प्राइवेट सेक्टर को आगे लाओ एंड ऑल, ये सब जो पॉलिसी थी ये आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक और जो यूएस ट्रेजरी डिपार्टमेंट थी इसके बीच का कंसेंसस था। इसमें वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का कोई रोल नहीं था, तो ए बी डी हो जाएगी। Which of the following principles are related to India's nuclear doctrine? इसको जब आप पढ़ेंगे तो यहाँ पे आप देखिए दो स्टेटमेंट पाइए, बी और डी। बी कहता है the nuclear command authority is the sole body which can authorize the use of nuclear weapon, और डी कहता है the prime minister of India can of his own decide order for use of, मतलब कि या तो बी सही होगा डी सही होगा। और आपको पता है कि न्यूक्लियर ऐसा है कि क्या एक आदमी हम छोड़ सकते हैं क्या? मान लीजिए कि प्राइम मिनिस्टर उस समय कुछ ऐसा डिसीजन ले ले, उनकी तबीयत ठीक नहीं हो, कुछ भी हो सकता है। तो कभी भी आपको लगे कॉमन सेंस है कि एक व्यक्ति के बजाय न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी जिसको हेड करता होगा प्राइम मिनिस्टर उसको पावर होगा, ना कि एक व्यक्ति को पावर होगा। इसलिए डी गलत हो जाएगा। और यहाँ पे आपको उसके बाद तो है ही कि यदि डी गलत हो गया तो आप समझिए ये खत्म हो गई, ये खत्म हो गई, ये तो ए बी सी आपका निकल गया और सीधा इससे जो है आपका ये बन जाता है। Health issues are central to millennium development goal. MDG क्या था? 2000 में आई थी इसलिए मिलेनियम कहा गया। यूनाइटेड नेशन ने तय किया कि दुनिया को कैसे आगे बढ़ना है, अगले 15 सालों में क्या डेवलपमेंट गोल होने चाहिए, तो उसको उन्होंने इस 8 गोल से निर्धारित किया कि पॉवर्टी हटाओ, प्राइमरी एजुकेशन को यूनिवर्सल बनाओ, जेंडर इक्वलिटी लाओ, चाइल्ड मोर्टेलिटी घटाओ, मैटरनल हेल्थ को इम्प्रूव करो, एच I V aid हटाओ, एनवायरनमेंट सस्टेनेबल बनाओ, ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर डेवलपमेंट करो, मिलजुल करके हाथ बढ़ा के। इसको एमडीजी कहा गया। अब आप देखिए तो तीन इसमें हेल्थ से रिलेटेड है, तो health issue are central to MDG, ठीक है। There are eight goals in MDG, three out of eight goal, आप देख सकते हैं थ्री आउट ऑफ एट, तो ये दोनों जो है सही हैं। यहाँ पे आपको ये भी पता होना चाहिए कि 2015 में जब ये इसका पीरियड खत्म हुआ तो यूएन लेकर के आई सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, इसमें 17 गोल हैं। कौन है हम आगे देखेंगे क्योंकि इससे भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आपको ये क्या हिंट देता है कि आप एसडीजी और एमडीजी, एसडीजी के बारे में तो बहुत ज़्यादा जान लीजिए, एमडीजी के बारे में भी जान लीजिए, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जस्ट रिकैपिचुलेट कीजिए कि एमडीजी 8 थे, एसडीजी 17 हैं। एमडीजी में जो है हेल्थ पे 3 थे, एसडीजी में भी हेल्थ पे है लेकिन इतना ज़्यादा फोकस नहीं, उसमें बहुत सारे और चीज़ों पे है, आगे हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, after end of cold war there was a rapid transition from a bipolar system to a unipolar system. यही तो हुआ, यूनिपोलर वर्ल्ड हो गया आफ्टर कोल्ड वॉर। और ये क्यों हुआ यहाँ पे बताया जा रहा है, the collapse of Soviet power in eastern and central Europe and later on the end of the USSR itself were the reason for the change into a unipolar system. सही है, बिल्कुल सही है, तो इसका ए ऑप्शन हो जाएगा।
The United State of America became a more dominant power after World War Two. Of course World War Two के बाद ना केवल एक ही कंट्री, मेजर कंट्री जो अछूता निकल गया बिना बर्बादी के, इनफैक्ट और अमीर होकर के, वो यूनाइटेड स्टेट अमेरिका था। याद कीजिए कि इंग्लैंड की हाल खराब हो गई, फ्रांस तो बर्बाद हो गया, जर्मनी तो बिल्कुल बर्बाद हो गया, यूएसएसआर जो था उसको बहुत नुकसान हुआ था नाजी जर्मनी से, लेकिन किस तरह विक्टर हुआ था। जापान तो पूरा तरह से तहस नहस हो गया न्यूक्लियर, लेकिन अमेरिका जो है वो इतना रईस होके निकला क्योंकि पूरे वर्ल्ड वॉर को इसने जो है मिलिट्री सप्लाई दिया, इसकी इज्जत बढ़ी, इसके पैसे बढ़े और इसको कोई नुकसान भी नहीं हुआ, इसका कोई खास नुकसान भी नहीं हुआ। एक पर्ल हार्बर और कुछ पनडुब्बी उनडुब्बी डुबाने के अलावा यूएस को कोई नुकसान नहीं हुआ। इसलिए ये दोनों स्टेटमेंट जो है, after the Second World War most of the imperial power decline. Imperial power भी, अदर पावर भी, like British Empire and German Empire तो पहले ही खत्म हो गया था। एंड अलेक्जेंडर वेंट फिर से आते हैं, जिन्होंने कि कंस्ट्रक्टिविज्म नाम की नई जो है थिंकिंग the, social construction of reality in international relation, has identified three types of anarchies. आपको याद है अभी हम लोगों ने डिस्कस किया कि anarchy what state makes out of it. तो उन्होंने कहा कि तीन टाइप के एनार्की हम देख सकते हैं। एक हॉब्सेसियन एनार्की है जो war of all against all है, यदि आप ऐसा माने तो सब सबसे लड़ते रहें। एक लॉकियन एनार्की है जो कि सब लोग मिल के ठीक ठाक ढंग से किसी तरह रह रहे हैं, ऑफकोर्स पीस है लेकिन फ्रेजाइल पीस है जो एक्चुअल होता है। और एक कांतियन एनार्की है जिसमें कि परपेचुअल पीस होगा, सब लोग डिसआर्म कर लेंगे, सब लोग संधि करेंगे, कभी लड़ाई नहीं करेंगे। तो ये तो हुआ नहीं, ये भी नहीं होता है जनरली, लेकिन लॉकियन जो एनार्की ऑलवेज दिखता है कि सब लोग किसी तरीके से मिलजुल के एक फ्रेजाइल पीस के एनवायरनमेंट में रहते हैं, क्योंकि कोई वर्ल्ड गवर्नमेंट तो है नहीं और हर केस में हर कंट्री खुद जज, जूरी, एग्जीक्यूशनर बन जाता है। इस चलते ही पीस बहुत फ्रेजाइल होती है, लॉकियन एनार्की। स्टेटमेंट टू है Alexander Wendt is an idealist thinker. Wrong है, ये तो एक कंस्ट्रक्टिविस्ट थिंकर थे। आइडियलिज्म जो है वो तो एक मोरल आइडियलिज्म, आइडियलिज्म कह लीजिए, वो इंटर वॉर पीरियड में जो लिबरलिज्म का जो एक रूप था वो मोरल आइडियलिज्म था, जिसमें कि कांतियन जो कल्चर ऑफ एनार्की था उसको परपेचुअल पीस को लाने की कोशिश की गई थी। वुडरो विल्सन ने 14 पॉइंट प्रिंसिपल दिया था। नॉट स्टेटमेंट वन देखिए, the core assumption of a globalist is that globalization. Globalist कौन होते हैं? जो ग्लोबलाइजेशन को हमेशा अच्छा मानते हैं। एस्केपिस्ट वो होते हैं जो ग्लोबलाइजेशन को हमेशा बुरा मानते हैं। ट्रांसफॉर्मेशनलिस्ट कौन होते हैं? जो कुछ एस्पेक्ट में ग्लोबलाइजेशन को अच्छा मानते हैं, कुछ में बुरा मानते हैं। The core assumption of globalist is that the globalization theoretically increases choice of consumer good for all. अच्छी अच्छी बातें कहेंगे तो ये सही होगा। Globalist also maintain that globalization favors the rich. कोई भी गंदी बात ये कहेंगे या गलत बात कहेंगे ग्लोबलाइजेशन का तो वो नहीं होगा, क्योंकि ग्लोबलिस्ट हैं ये, ग्लोबोफाइल्स हैं। ग्लोबोफाइल मतलब जो ग्लोबलाइजेशन को पसंद करते हैं। इसका उल्टा एस्केपिस्ट या ग्लोबोफोब्स होते हैं जिनको डर लगता है ग्लोबलाइजेशन से। और जैसे मैंने कहा जो मिड रास्ता अपनाते हैं उनको ट्रांसफॉर्मलिस्ट कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आप आप हैरान होंगे इतने सारे क्वेश्चन देख करके, और आपको खुशी भी लग रही होगी कि मार्च में बहुत ही मॉडरेट क्वेश्चन था, लेकिन आपकी खुशी थोड़ी कम हो जाएगी जब आप जून के पेपर देखेंगे, उसमें क्वेश्चन खासे टफ और अर्बिट हैं, लेकिन फिर भी उसमें काफ़ी हैं कि आप 60% तो फिर भी ला सकते हैं। साइलेंट, ये सब जो है बहुत ही फेवरेट बुक्स हैं क्वेश्चन सेटर के जो इन्वायरमेंट पे लिखे गए थे सेवेंटीज एटीज़ में। साइलेंट स्प्रिंग जो है रैचेट कार्ल्स कार्सन का था, साइलेंट स्प्रिंग की कैसे सूख जाती है नदियां धाराएं पॉल्यूशन के चलते। जो डीप इकोलॉजी आपने देखा आर्ने नाइस का था, tragedy of commons Garrett Hardin कि कैसे जिस जो संपत्ति सबकी होती है उसकी रक्षा कैसे नहीं हो पाती है, क्योंकि कोई उसके उसका मालिक नहीं होता है। इमेजिन कम्युनिटी तो बेनेडिक्ट एंडरसन ने दिया था, तो इसको आप मैच एक ही से हो जाता है। साइलेंट स्प्रिंग जैसे आर कार्लसन ए का टू और आपका ये क्रैक हो जाता है। सो इट्स सो ईजी. ये भी क्वेश्चन बहुत आपको ज्ञान देता है कि स्टेट का नेचर कैसा है। यदि आप देखिए क्लास के चश्मे से देखें जैसे मार्क्स लेनिन, तो आपको स्टेट एक क्लास दिखेगा, तो ए का थ्री से ही आपका ये जो है फिफ्टी फिफ्टी गेम आप खेल लेते हैं। और state as ethical life, Rousseau, Hegel, Green, ये सब स्टेट को एक इथिकल लाइफ का पार्ट मानते हैं, तो बी का वन और बी का वन और इससे आपका क्रैक हो जाता है। स्टेट एज पावर जो है मैकियावेली हॉब्स देख सकते हैं, लवाइथन हॉब्स का मिनिमल स्टेट जो है वो लिबरलिज्म के थॉट में आता है, लिबर्टेरियन जो हयाक एंड नॉजिक एक नाइट वॉचमैन या मिनिमलिस्ट स्टेट के लिए जाने जाते हैं। ये भी उतना ही आसान है, ये रीजनल ऑर्गेनाइजेशन आप देखिए कैसे सिलेबस से पिक किया जाता है, उसके नंबर ऑफ मेंबर्स है। यहाँ पे आपको हो सकता है हेडक्वार्टर दे दे, यहाँ पे हो सकता है कि आपको सेटअप ईयर दे दे, एंड लाइक दैट. इस तरह से क्वेश्चन फ्रेम करते हैं सीधा सीधा सिलेबस से। शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है उसमें केवल आठ मेंबर हैं, तो ए का टू और इससे ही आपका जो है ये हो जाता है क्रैक। बाकी मैच कर लीजिएगा। अफ्रीकन यूनियन जो अभी शामिल हुआ है जी ट्वेंटी में, उसके पचपन मेंबर हैं। ये तो बहुत ही एक तरह से अर्बिट जैसा है क्योंकि इसमें बहुत कम आप लोग ने पढ़ा होगा, ऑब्सक्यूर टाइप ऑफ बुक्स हैं इसमें सीधे, इसलिए मैं इसका आंसर दे रहा हूं, तो आप इसको मैच कर लीजिएगा। यहाँ पे जोसेफ शुम्पीटर चुकी हैं, एक सोशियोलॉजिस्ट, जिन्होंने एक एक तरह का इलिटिस्ट थ्योरी ऑफ डेमोक्रेसी दिया था कि डेमोक्रेसी इस बुक में कि डेमोक्रेसी एक सिंपली एक मैकेनिज्म है, एक मेथड है एक इलीट ग्रुप को चुनने का थ्रू पीरियोडिक इलेक्शन। मतलब ये बहुत कोई ऐसा मत समझिए कि जो अब्राहम लिंकन कहते हैं कि democracy is rule of people by the people for the people of the people, no, ऐसा कुछ नहीं है। पीपल जो होते हैं वो इलीट ग्रुप चुनते हैं। आप आप जो भी पार्टी कर लीजिए सब इलीट ग्रुप है। आप एक इलीट ग्रुप को दूसरे इलीट ग्रुप के ऊपर पीरियोडिक इलेक्शन से चुनते हैं, that's all, that is that is democracy. तो ऐसा जो मिनिमलिस्ट डेफिनेशन डेमोक्रेसी का जो बड़ा निराश करने वाला जो टाइप का है, लेकिन रियलिटी के करीब है, ये जोसेफ शुम्पीटर उसके लिए जाने जाते हैं।
अब ये भी क्वेश्चन जो है बहुत ही run of the mill question है, क्योंकि यूएन आपके सिलेबस में है। यहाँ पे सारे सेक्रेटरी जनरल का मैंने दे दिया, आप यदि इसको गौर से देखें और याद कर लें तो इसको अरेंज करना क्या मुश्किल है। सबसे पहले डैग हैमरस्कोल्ड आएंगे जो सेकेंड यूएन सेक्रेटरी जनरल थे, ए से पहले कोई नहीं, और ए से शुरू होता हुआ ए से शुरू होता हुआ केवल एक ही है। मजेदार ये, इसलिए ये सुपर इजी हो जाता है। तो आपने देखा डियर स्टूडेंट कि कितना ज़्यादा क्वेश्चन है और मैं काफ़ी बकबक कर रहा हूँ, मैं थक भी चुका हूँ, आ, लेकिन चलिए फिर भी आगे बढ़ते हैं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि मैं बहुत बहुत चीज़ें आपको बता रहा हूँ। यदि गौर से इसको, इस वीडियो को पाँच छः बार आप देखेंगे तो आपको इसमें 80 नहीं, 80 से तो क्या 90 क्वेश्चन के आसपास है, आपको 500 क्वेश्चन का ज्ञान मिल सकता है। ओके, अब आइए जून के दो शिफ्ट में जो पेपर हैं, दो पेपर देखते हैं। आपको समझ में आएगा कि क्यों इसमें कट ऑफ इतना लो गया था। घबराने की बात इसलिए नहीं है कि कट ऑफ करीब टेन परसेंट लो हो गया था, तो यदि क्वेश्चन टफ होगा तो कुछ गेस वर्क ज़्यादा होंगे और कट ऑफ लो होगा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कंपटीशन के कंपटीशन के लेवल पे। हाँ, क्वेश्चन का लेवल जरूर थोड़ा अर्बिट था, तो चलिए देखते हैं कैसा है। आपको पता चल जाएगा कि कैसे ये मार्च 23 जो कि बहुत अच्छा पेपर था उससे थोड़ा अलग है। Three part typology, typology of the theory of globalization developed by Held and McGrew include the following. अब यहाँ पे ही आके आप कंफ्यूज कर देंगे हेल्ड एंड मैकग्रू, लेकिन यहाँ पे जो इंटेलिजेंट स्टूडेंट है जिन्होंने काफ़ी पढ़ाई की वो जानेंगे कि अभी जो मैंने डिस्कस किया था कि हाइपर ग्लोबलिस्ट या ग्लोबलिस्ट या ग्लोबोफाइल्स जो कि पसंद करते हैं ग्लोबलिज्म, देन स्केपिस्ट या ग्लोबोफोब्स और ट्रांसफॉर्मन ट्रांसफॉर्मेशनलिस्ट ट्रांसफॉर्मेशनलिस्ट जो थर्ड वे कह लीजिए, उनको तो हम बांटते हैं, लेकिन कोई कल्चरिस्ट जैसा कुछ होता नहीं है। Held is known for transformationist, sorry this pronunciation long word, तो इसलिए इसको आप हटा सकते हैं और ये ए बी सी जो है इसका सही हो जाएगा। तो ये बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है और ये आपको ज्ञान भी देता है कि globalist, sceptic, sceptic and transformationalist, ये तीन जो हैं क्या हैं। इसमें तीन तरह से आप ग्रुप बांट सकते हैं उन लोगों का जो कैसे देखते हैं डिफरेंट पर्सपेक्टिव ग्लोबलाइजेशन के। एक पसंद करता है, सब पॉजिटिव दिखता है, दूसरा जो स्केप्टिस्ट है उनको जो है सब निगेटिव दिखता है, वो ग्लोबोफोब्स हैं, और जो ट्रांसफॉर्मेलिस्ट हैं उनको जो है बीच बीच का कुछ मायने में ग्लोबलाइजेशन ठीक दिखता है, कुछ मायने में वो गलत दिखता है। तो ये खास करके this one is related to David Held and McGrew के साथ इन्होंने लिखा है। तो ये क्वेश्चन भले ही टफ हो लेकिन आपको नॉलेज काफ़ी देता है ग्लोबलाइजेशन और उसको तीन तरीके से देखने वाले समूहों के मेंटेलिटी के बारे में।
ये जो क्वेश्चन है ये सब बहुत ही टिपिकल जीके क्वेश्चन है, इसका कोई नॉलेज से नाता नहीं है कि ये पेट्रोल की बड़ी बड़ी कंपनी, एनर्जी कंपनी है, टोटल जो है वो फ्रांस की है, पेट्रोनास मलेशिया की है। साइनो से आप चाइना, यदि आप ये जानते हैं कि इंडो साइनो, साइनो मतलब कि चाइना, तो आपका ये काम काफ़ी आसान कर देता है। और मैको तो इसलिए अभी न्यूज़ में था कि रिलायंस पेट्रोल पेट्रोलियम ने इनके साथ गठबंधन या अलायंस किया था, तो आप इसको मैच कर लीजिएगा। लुक ईस्ट पॉलिसी, अभी हम लोगों ने देखा कि एक्ट ईस्ट पॉलिसी मोदी जी लेके आए थे, लेकिन उससे बहुत पहले लुक ईस्ट पॉलिसी 1992 में नरसिम्हा राव लेकर के आए थे। ये अभी हम लोगों ने अभी हम लोगों ने इसको पढ़ा भी कुछ क्वेश्चन पहले। Which of the following are correct with regard to neo-realism in international politics? Neo-realism जो केनेथ वॉल्ज ने दिया, इसको स्ट्रक्चरल रियलिज्म भी कहते हैं। तो इसमें यदि आप यहाँ पे देखें तो तीन सही है, एक गलत है। तो यदि एक गलत हम खोजें तो यहाँ ये मिल जाता है, the security dilemma can be called as building up stores of military weapon for offensive purpose. आपको पता है, अभी मैंने आपको कुछ क्वेश्चन पहले डिफाइन किया कि क्या होता है, जॉन हार्ज ने जो सिक्योरिटी डिलेमा किया, ऑफेंसिव पर्पस से नहीं होता है, वो आप अपने सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए करते हैं, लेकिन अल्टीमेटली आपका वो नतीजा सिफर बैक टू स्क्वायर वन हो जाता है, जीरो सम गेम टाइप की हो जाती है, या जीरो सम गेम तो मत कहिए, मतलब कि दोनों की सिक्योरिटी इक्वली वल्नरेबल रह जाती है। तो इसलिए डी गलत है, कोई ऑफेंसिव पर्पस नहीं, तो ए बी सी सही हो जाएगा, आप इसको पढ़ लीजिएगा, A B C. When the International Day for Universal Access to Information celebrated, इस टाइप के क्वेश्चन को क्या कहा जाए, एकदम रोट लर्निंग, वो भी बहुत आर्बिट, 28 सितंबर। लेकिन इससे ये आपको हिंट मिलता है कि जितने इंटरनेशनल डे हैं कुछ कुछ तो याद रखिए। What is the name of the exercise project initiated by India to link Indian Ocean Rim countries? Again difficult, ये सागर प्रोजेक्ट है या सागर पंचायत है जो आयोरा के सभी कंट्री को एक तरह से लिंक करता है, difficult. Who is the author of why is there is no international theory? ये भी डिफिकल्ट है क्योंकि ये बहुत पॉपुलर बुक नहीं है, लेकिन एक बार जान जाएंगे तो आप कभी भूलेंगे नहीं, मार्टिन वाइट। और मार्टिन वाइट वही थिंकर हैं जो इंग्लिश स्कूल को बिलोंग करते हैं, जिन्होंने कि तीन जो ट्रेडिशन है थिंकिंग की International Relation में, Hugo Grotius, Immanuel Kant and तीसरा हॉब्स को भी इन्होंने लिया है। uh, इन सब को मिक्स करके इन्होंने जो है एक तरह का इंटरनेशनल थ्योरी बनाने की कोशिश की है। Who among the following holds the view that globalization is transformationalism? अभी हम लोगों ने देखा कि ट्रांसफॉर्मेशनलिज्म जो है वो डेविड हेल्ड के साथ जुड़ा हुआ है, तो ये दूसरा क्वेश्चन वो आपको पूछ रहे हैं। और ग्लोबल ट्रांसफॉर्मेशन जो है डेविड हेल्ड ने बुक भी लिखी थी। डेविड हेल्ड जो है वो डेमोक्रेसी पर लिखने के लिए जाने जाते हैं, कॉस्मोपॉलिटन डेमोक्रेसी के बारे में भी इन्होंने काफी कुछ काम किया है।
हेंडरसन ब्रुक्स रिपोर्ट तो आपको बिल्कुल बोल्ड कर देगा, आपको ये पता ही नहीं होगा कि ये इंडिया, देखिए यहाँ पे साइनो आता है वर्ड, ये इंडिया चाइना जो वॉर हुआ था 1962 उस पे ये रिपोर्ट था। ये जान के भी आपको हैरानी होगी कि इतना इंपॉर्टेंट रिपोर्ट आप क्यों नहीं जानते हैं। When open sky agreement between India and US was sign, ये 2005 में हुआ था, लेकिन बहुत छुपा हुआ एग्रीमेंट है। ओपन स्काई का मतलब ये होता है कि एक दूसरे के टेरिटरी में जो है हमारे फ्रेंडली जो है हवाई जहाज उड़ सकते हैं। बीजिंग कंसेंसस है, वॉशिंगटन कंसेंसस है, वो जस्ट उसी टाइप का है कि तो ये इकोनॉमी से रिलेटेड होगा, चाइना का मॉडल जो रैपिड इकोनॉमिक ग्रोथ का है वो दर्शाता है। Who is related with advent of Zionist movement and Zionist Congress. तो जायनिस्ट मूवमेंट है क्या? जो ज्यूज लोगों को जो सेपरेट स्टेट की जो मुहिम चली थी बहुत सालों तक, क्योंकि ज्यूज जो है पहले इधर उधर बिखरे रहते थे, उनके साथ जो जर्मनी में हुआ उससे पूरे देश दुनिया का ध्यान गया और उनके लिए एक स्टेट अमेरिका के सहयोग से अरब राज्य के बीच में जो है बनाया गया 1948 में। तो वो मूवमेंट चलाने वाले थियोडोर हर्ज थे। इनफैक्ट ये मैंने, मेरे से गलती हो गई थी मैंने टिक करने में, because I was not knowing ये सब नेम, तो मुझे मैंने देख करके रिसर्च करके देखा तो वो मैंने वहाँ मिलर को मार्क कर दिया था, जो आप पहले यदि आपने देखा होगा वीडियो तो, लेकिन ये थियोडोर हर्ज है। Which of the following statement are correct about G twenty? इसमें आप देखेंगे तो तीन सही है, एक गलत है और चार ही स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे सीधा पहला ही मिल जाता है कि ट्वेंटी सॉवरेन नेशन इसके मेंबर है, नहीं उन्नीस नेशन इसके मेंबर हैं और बीसवां यूरोपियन यूनियन है। एक और यूनियन इस बार से शामिल हो जाएगा नेक्स्ट, वो है अफ्रीकन यूनियन। तो अब इसके 21 मेंबर हो जाएंगे जिसमें 19 नेशन स्टेट और दो ऑर्गेनाइजेशन है। तो इसको काट दीजिए तो आपको बी सी डी जो है इसका सही आंसर हो जाता है। स्टेटमेंट वन देखिए, India's national security objective is to defend country's border as defined by law and enshrined in the constitution. कौन बोलेगा नहीं, ट्रू है। एंड इंडियाज दूसरा स्टेटमेंट है, India's national security objective is pursuing security and strategic dialogue with major powers and key partners. ये भी अपने आप में ये सब जनरल स्टेटमेंट है, कोई गलत कुछ लगता है नहीं, इसलिए ठीक है। Arrange the following humanitarian intervention in order of their occurrence. Difficult है, ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन जो है आपके सिलेबस में है, लेकिन क्या सारे ह्यूमैनिटेरियन इंटरवेंशन को हमें याद करना है और उसका भी ईयर, ये बहुत टू मच हो जाता है, इसलिए मैंने सीधा इसका मार्क कर दिया है। ये अगेन जो है कुछ तो पहले से ले लिया है, जैसे यूफा आपको याद होगा, सेवेंथ ब्रिक की कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो सेवेंथ ब्रिक कॉन्फ्रेंस यदि डी का वन से आप मैच करते हैं तो तीन, चलिए एक तो आप हटा सकते हैं। कॉप ट्वेंटी सेवन जो है शर्म अल शेख में होता है, तो ए का फोर, तो ए का फोर और डी के वन से आप फिफ्टी फिफ्टी गेम खेल लेते हैं। और आप इससे अंदाज लगा सकते हैं कि आ, आसियान कंट्री में कंबोडिया है, नोमपेन है, इसमें अरब लीग में तो है नहीं, तो बी का थ्री होगा, तो बी का थ्री से ये क्रैक हो जाता है। तो चौथा बच जाता है थर्टी फर्स्ट अरब लीग समिट। इन सब ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी जान लीजिएगा, ASEAN, Arab League, BRICS and all.
यहाँ देखिए रीजन एजर्सन है, एजर्सन है the concept of popular sovereignty and universal adult suffrage is complementary to each other. कौन कहेगा नहीं कि यदि जनता के पास सॉवरेंटी निहित है तो सबको वोट देने का अधिकार मिलना चाहिए, उसी से तो जनता अपनी सॉवरेंटी को एक्सप्रेस कर सकती है। और रीजन है the source of sovereignty is the people and thus every adult should be given the right to vote. एकदम बिल्कुल ऑब्वियस है, ये सब बहुत आसान क्वेश्चन है। तो आप देख सकते हैं कि बहुत टफ क्वेश्चन के बीच में भी जून साइकिल में भी बहुत आसान क्वेश्चन टपक पड़ते हैं, आप देख सकते हैं। ये क्वेश्चन खासा टफ है क्योंकि ये कह रहा है इसको अरेंज कीजिए human development index higher to lower. इसमें एक जगह पे आप क्रैक कर सकते हैं यदि आपको ये मतलब पता हो कि मॉरिशस जो है वो चाइना से ऊपर है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, ई बी है। देखिए ई बी इसमें तो है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है और इसमें है। तो ये 50-50 गेम आप केवल एक इंफॉर्मेशन से खेल लेते हैं, आपको इन सब का क्रम पता नहीं करना। अब पहले ए होगा या सी, बहरीन होगा कि ब्राजील, कोई भी कहेगा बहरीन जो है गल्फ कंट्री है, यहाँ पे तो तेल के चलते लोग बहुत रिच हो गए हैं, तो ए जो है वो ऊपर होगा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, सही में ए ही है। इस तरीके से आप इसको क्रैक कर सकते हैं। अब आइए जून 2023 के शिफ्ट टू को देखें। इससे पहले कि हम लोग क्वेश्चन आंसर का जो लास्ट दौर है चौथे पेपर का देखें, आपने देखा होगा, मैं रिपीट कर रहा हूं कि जून 2023 का पेपर खासा टफ है मार्च के कंपैरिजन में, तो लेवल जो है वो मैच करता नहीं है। कोई साल टफ हो सकता है, दिसंबर आपको मार्च जैसा हो और थोड़ा मॉडरेट हो, you never know. लेकिन घबराने की इसलिए जरूरत नहीं है कि इसमें भी आपने देखा कि कई क्वेश्चन मॉडरेट या इजी जो है आपको बीच बीच में है। दूसरा जो टफ भी है उसमें यदि आप दिमाग देंगे तो आप गेस कर सकते हैं क्योंकि कॉमन सेंस से बन जाता है। और तीसरा यदि नहीं भी बने तो परेशान मत होइए क्योंकि कट ऑफ ऑलवेज लो जाएगा ऐसे पेपर में। तो आइए शिफ्ट टू के पेपर को देखते हैं। Which of the following statement represent the impact of globalization on terrorism? ये सब कॉमन सेंस क्वेश्चन है। आप, मैं इसको नहीं पढ़ रहा हूं क्योंकि मैं भी अब थकता जा रहा हूं। ये सब है कि ग्लोबलाइजेशन कैसे जो है टेक्नोलॉजी, आईसीटी टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं, ग्लोबल नेटवर्क जो है टेररिस्ट को रिक्रूट करने में हेल्प करता है, उनका हाईली डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क हो जाता है, नए फॉलोअर ज्वाइन कर लेते हैं, इस टेक्नोलॉजी का वो मिसयूज करते हैं। आपको पता है कि साइबर अटैक एंड ऑल बहुत सारे इसमें यूज करते हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए वो क्या किया है, डी कैसा गलत टाइप का स्टेटमेंट दिया जो आपको काम आसान कर देता है। Insurgent and terrorist group in Iraq and Syria have not built sophisticated improvised explosive device IED despite global access to resource. Not करके इन्होंने आपका काम आसान कर दिया। क्यों वो नहीं बनाएंगे? यहाँ आपको आईडी का फुल फॉर्म भी देते हैं जो कई एग्जाम में पूछा जाता है, इम्प्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस। तो ये गलत है, डी गलत है तो केवल ए बी सी केवल सही हो सकता है क्योंकि सी तो और बी तो बिल्कुल सेम है, तो ए बी सी इसका सही हो जाएगा। Who among the following political thinkers reformulated the principle of realism by Hans J. Morgenthau from a feminist perspective? ये सब बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो अगेन आप देखिए कि ये कॉमन सेंस का क्वेश्चन और ये इजी क्वेश्चन, तो इसलिए ऐसा कुछ नहीं है कि सब टफ ही है। आन टिकनर आपको पता है, इन्होंने रिफॉर्मुलेट किया था मॉर्गेंथाउ के सिक्स रियलिस्ट प्रिंसिपल को वुमेन के पर्सपेक्टिव से। Which of the following countries uh, constitute membership criteria of the NAM? ये भी कॉमन सेंस से आप निकाल सकते हैं। यहाँ देखिए दो या तीन जो हैं सही है। तो यहाँ पे आप जब पढ़ेंगे, यहाँ क्या लिखा, इंडिपेंडेंट होना चाहिए, लेकिन यहाँ देखिए the country should be a member of multilateral military alliance. ऐसा कोई अलायंस का मेंबर होगा तो नाम का नहीं हो सकता है। तो बी को आप निकाल दीजिए, बी निकाल दीजिए। इसमें ए सी ए डी, तो ए तो कॉमन है, सी डी को देखते हैं। The country should have adopted independent policy based on coexistence of state, ये तो बिल्कुल सही होगा। लेकिन डी देखिए क्या है, if a country has granted military bases to a foreign power, कभी फिर नाम का मेंबर बन ही नहीं सकता, कोई कंडीशन नहीं। तो डी गलत है, ए और सी। ये जो है बहुत ही अननोन जैसे जो हैं, जो जो इन्होंने कॉन्सेप्ट दिया डिटर्मिनेट्स ऑफ फॉरेन पॉलिसी, इसलिए मैंने सीधा टिक मार दिया, आप इसके बारे में और पढ़ लीजिएगा, ये सही है। Which of the following agreement does not outline country specific emission target but emphasizes on the climate change mitigation? ये क्वेश्चन मॉडरेट है क्योंकि देखिए क्योटो प्रोटोकॉल में तो country specific emission reduction target दिए गए थे खासकर डेवलप्ड कंट्री को, लेकिन जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ था 2015 में, पेरी, पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड कहते हैं, शायद ये कॉप 21 था, इसमें एनडीसी का कॉन्सेप्ट लाया गया, नेशनली डिटरमिन्ड कंट्रीब्यूशन, जो कि वॉलंटियर था, आपको कोई टारगेट नहीं दी गई थी कि कितना आप कर सकते हैं क्लाइमेट चेंज के लिए, क्या एफर्ट कर सकते हैं, तो इसलिए पेरिस क्लाइमेट अकॉर्ड होगा। Rajiv Gandhi participation at the six nation five continent peace initiative, ये आपको बम्प कर देगा, इसके बारे में आपने शायद नहीं पढ़ा होगा, ये न्यूक्लियर टेस्टिंग को रोकने के लिए था, तो बस जान लीजिए और आपको पढ़ना है पढ़ लीजिए, सब डिफिकल्ट क्वेश्चन है, लेकिन ये मॉडरेट था, ये difficult. The idealist school of thought in international relation propose to replace balance of power, जो कि रियलिज्म का एक पार्ट है, उसको उन्होंने डिसआर्ममेंट से करेंगे। और यहाँ होगा भी क्या, सीक्रेट डिप्लोमेसी आइडियलिज्म में नहीं होता है क्योंकि मॉरलिटी को ध्यान देता है, ऑटोक्रेटिक रूल नहीं हो सकता है, वॉर नहीं हो सकता है, तो ये तो एकदम डैम इजी क्वेश्चन है कॉमन सेंस पे, common sensical. Which of the following are the basic features of Eric Hobsbawm's theory of nationalism in Europe? इसमें से यदि आप एक जानते हैं ना, उन्होंने ये कहा था कि nationalism as a reinventing tradition है, मतलब हम जो ट्रेडिशन को री इन्वेंट करते हैं, ऐसा कोई गिवन नहीं होता है, हम बनाते हैं नेशनलिज्म। इसी को जो है एंडरसन कहते हैं, बेनेडिक्ट एंडरसन की इमेजिन कम्युनिटी है, मतलब नेशनलिज्म एक तरह से गढ़ा जाता है, हमने अपनी सुविधा के लिए एक थॉट बनाया है कि हम एक नेशन के पार्ट हैं, ऐसे कहना बहुत डिफिकल्ट है कि नेशन है क्या।
तो ये जो है बी तो बिल्कुल सही है, तो बी तीन में आता है, इसमें नहीं आता है। उसके बाद यदि आप देखेंगे तो आपको बहुत खासा कंफ्यूज करेगा। इसमें कई जगह जो है इसका जो ऑफिशियल आंसर तो है बी और सी, लेकिन ए भी बहुत जगह सही दिखता है क्योंकि उन्होंने कहा है कि यूरोप की जो वेस्टर्न कंट्री की नेशनलिज्म तीन दौर से गुजरी है। इसलिए मैं क्वेश्चन मार्क कर रहा हूं कि क्या इसमें ए बी सी नहीं होना चाहिए था, और क्यों जो है बी सी केवल ऑफिशियल आंसर में है, चेक कर लीजिएगा। इन्होंने जो बुक लिखा है वो बहुत अच्छा है याद करने के लिए, कई जगह पूछा जाता है, nation and nationalism since 1780, programme myth and reality, जिसमें वो इन्वेंटेड ट्रेडिशन नेशनलिज्म को उससे जोड़ते हैं। ये बहुत खासा इंपॉर्टेंट फ्रेज है। यहाँ देखिए assertion, economic globalisation promotes prosperity and opportunity for all. अब ये कहना कि सब के लिए, चलिए ठीक है अभी इसको होल्ड करते हैं, इतना तो मतलब ये तो ग्लोबोफाइल्स कह सकते हैं, ग्लोबलिस्ट या हाइपर ग्लोबलिस्ट कह सकते हैं। Economic globalisation promotes an open market based economy that brings social and political benefit. तो यदि इस हिसाब से देखें economic globalisation promotes prosperity and opportunity for, ये हम मेरे हिसाब से फॉल्स है और ये सही है। आप तो इसका ऑप्शन जो है one is incorrect and R is correct, ये ऑप्शन फोर होता है। वैसे मैं क्वेश्चन मार्क कर रहा हूं और रिसर्च कर लीजिए, in my view this is wrong. यहाँ पे जो है आप इसको इस तरीके से कर सकते हैं। तो रॉबर्ट कॉक्स का बुक आपको याद है, production power and world order, तो यहाँ वर्ल्ड ऑर्डर यहाँ दिखती है, और कंस्ट्रक्टिविज्म जो है आप अलेक्जेंडर वेंट से यदि आप जोड़ेंगे तो इससे दोनों से आपका काम बन जाता है। ए का थ्री होगा, सॉरी ए का टू और सी का थ्री, तो एक ही में ऐसा है, तो इससे आप क्रैक कर लेते हैं। वैसे ये थोड़ा आसान नहीं है, रॉबर्ट कोहेन आप जानते हैं कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस के लिए, लेकिन यहाँ जो बुक उनकी दी गई है impact of international regime on cooperation, वो है जो कि उतना छिपा हुआ है, तो फिर भी। और बॉब रॉब वॉकर का तो आप नाम शायद नहीं सुना होगा। और यहाँ पे ये जो है emphasis on continuity and repetition in social structure, ये है कि इसमें से कौन मेंबर नहीं है नाम का। ये खासा आसान इसलिए है कि साउथ सूडान जो है 2011 में बना है सूडान से अलग होकर के, और ये लास्ट यूएन मेंबर भी है, तो ये शायद नहीं बन पाया और यही सही भी है। ये भी मैंने आपको बताया था कि एसडीजी यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, एसजीडी लिख दिया इन्होंने, टाइपो एरर है, ऐसा एरर कई हैं इसमें। ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, तो इसके जो मैंने नेक्स्ट स्लाइड में पूरा ही सत्रह गोल लिख दिया, आप उसको देख लीजिए। और उसमें यदि आप देखेंगे तो जो पंद्रह है वो लाइफ ऑन लैंड है, तो डी का टू से आपको ये जो है क्रैक हो जाता है। आगे इसको देख लीजिए, ये सत्रह एक नज़र देख लीजिए यहाँ पे, तो याद रहेगा। तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि आठ एम डी जी और सत्रह एस डी जी, इसको जरूर देख लीजिए कि वो क्या क्या है, खास करके एस डी जी, इस पे क्वेश्चन लगातार पूछे जाते हैं।
Which of the following is not included in the list of India's initiative in support of US in strategic collaboration since? ये क्वेश्चन मुझे लगता है इनवैलिड जैसा है, क्योंकि ये क्या कर रहा है, ये डबल निगेटिव के चलते बहुत कंफ्यूजिंग, दो बार नो नो जब सेंटेंस में आता है ना वो इतना कंफ्यूजिंग होता है। देखिए कैसे ये कह रहा है कि इसमें से कौन सा इंक्लूडेड नहीं है किस लिस्ट में, India's initiative in support of US in strategic collaboration, मतलब इंडिया ने सपोर्ट किया है उस लिस्ट में किसको नहीं रख सकते हैं। अब यहाँ देखिए, India did not offer support to US in anti terrorism, यदि ऐसा लिखा है कि डिड नॉट ऑफर सपोर्ट तो हम इसको इंक्लूड नहीं कर सकते इंडिया के सपोर्ट में, तो ये तो होगा, yes it is not included. India express opposition to President Bush decision to withdraw from the ABM treaty, ये भी यदि अपोजिशन किया तो ये भी होगा। India voted with US in September 2004 International Atomic Compliance Board of Governors meeting to declare that Iran was non-compliant of NPT। तो सही है, यदि ये इंडिया ने ऐसा किया था तो ये तो सपोर्ट हो गया, तो ये इंक्लूड नहीं हो सकता उसमें नो वाले में, डबल निगेटिव याद रखिए। तो ए एंड बी होना चाहिए, लेकिन इसका ऑफिशियल आंसर सी था, जबकि सही आंसर ए एंड बी होगा, इसलिए मैंने कहा था इसको चैलेंज करने। Who among the following prime ministers spoke about India's approach towards US and Soviet Union drifting towards a Cold War as they are our never blah blah पढ़ लीजिए। अब यहाँ देखिए कॉमन सेंस है कि कोल्ड वॉर के प्राइम मिनिस्टर केवल जवाहरलाल नेहरू यहाँ पे है ना, <clears throat> सॉरी, ना तो पीवी नरसिम्हा राव, ना अटल बिहारी वाजपेयी, मनमोहन सिंह, कोई भी कोल्ड वार एरा के नहीं है, तो कुछ भी कहा गया उसे कोई मतलब नहीं, नेहरू जी नहीं कहा होगा। The commission on status of women establish किसके रिजोल्यूशन से किया गया? ये क्वेश्चन सब बहुत डिफिकल्ट है, लेकिन ये जो United Nation Economic and Social Council जो है इकोसॉक, ये इसकी मेजर ऑर्गेनाइजेशन है, उसके रिजोल्यूशन जो 1946 में उससे जो है commission of status of women establish किया गया था। डिफिकल्ट क्वेश्चन। यहाँ देखिए इंडियाज फॉरेन, पहला स्टेटमेंट है, दो स्टेटमेंट है। इंडियाज फॉरेन पॉलिसी, यहाँ पे पॉलिसी छूटा हुआ है, देखिए क्या बेध्यानी से क्वेश्चन सेट करते हैं, आगे तो आपको हंसी भी आएगी। India's foreign policy remains preoccupied with concerns about territorial integrity, nationhood and independence of decision making. Even comma देने की जरूरत नहीं समझी उन्होंने, यह सही है। The structural logic of the global bipolar conflict get reflected in the regional bipolar conflict between India and Pakistan. ये भी बिल्कुल सही, कॉमन सेंसिकल सब है, तो दोनों स्टेटमेंट ट्रू ट्रू है। Uh, which of the following statement is true about the rise of alternative perspective on India's foreign policy? Alternative perspective समझिए, और ये सारा एक ही पर्सपेक्टिव के बारे में कहा गया है, वो है स्वतंत्र पार्टी, जो कि एक तरह की राइट विंगिस्ट पार्टी थी। अभी आप उसको बीजेपी से थोड़ा बहुत कंपेयर कर सकते हैं। उन्होंने 1960 में दिया था एक alternative perspective on foreign policy. उस समय में इंडिया बिल्कुल सोवियत रूस की तरफ झुका हुआ था, नेहरू जी का अंतिम फेज चल रहा था, तो उसको स्वतंत्र स्वतंत्र पार्टी जो थी, जिसमें चक्रवर्ती राजा गोपाली, गोपालाचारी एंड नरेंद्र देव एंड मेनी अदर थे, जो कि थोड़े राइट विंगिस्ट थे, conservative party, centre to right, जो प्राइवेटाइजेशन चाहते थे, यूएस की तरफ झुकना चाहते थे एंड ऑल।
आई के गुजराल इतने बाद में आया, आपको पता है गुजराल डॉक्टर हैं, तो ये तो हो ही नहीं सकते हैं, तो बी को तो आप हटा दीजिए। यदि बी को हटाएंगे तो ये हट गया, ये हट गया, ये हट गया, तो सीधा आपको ए सी डी मिल गया। पढ़ लीजिएगा स्वतंत्र पार्टी किस तरह से अमेरिका की तरफ जाने की बात यहाँ पे करती है, और बी तो ऑब्वियसली गलत है। ये सब बहुत आसान क्वेश्चन बन जाता है एलिमिनेशन टेक्निक के चलते। Who among the following thinker is an advocate of cosmopolitan democracy? अभी आपने देखा एक तो डेविड हेल्ड है मॉडर्न काल में, और उससे पहले जो है इमानुअल कांत थे जिन्होंने कि परपेचुअल पीस की थ्योरी दी थी, डेमोक्रेटिक पीस की। यहाँ पे यह है कि 12 जो है अभी यूनाइटेड नेशन के पीस कीपिंग मिशन अभी ऑपरेशन में है। अब उसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में तो, तो आसान नहीं है, लेकिन चलिए यहाँ पे मैंने टिक मार दिया है। यदि 12 को एक नज़र देख लीजिएगा, मैंने यहाँ लिस्ट नहीं दिया है, तो एक बार दिमाग में बिठा लीजिएगा कौन पहले कौन कहाँ है। एक उसमें से इंडिया में भी है, Jammu Kashmir. Which among the following statement represent the principle of just war? अब यहाँ पे मैं कह रहा हूँ देखिए क्या, और ऐसे एक नहीं दो तीन जगह थे, मैं तो एक ही दे रहा हूँ, मैंने बनाया भी है कि कितना बेध्यानी से उन्होंने बनाया। हिंदी जो ऑप्शन है उसमें 5 जो ऑप्शन है हिंदी वर्जन में, और इंग्लिश में 4, इसलिए ये क्वेश्चन ही गलत हो गया। वैसे जस्ट वॉर की जो थ्योरी है ह्यूगो ग्रोटियस की, वो जरूर जान लीजिए कि 3 जो है जस्ट कारण हो सकते हैं अपने को डिफेंड करने के लिए, किसी को पनिश करने के लिए भी दिया आपने, और जस्ट कॉज के लिए, मतलब 3 कारण उन्होंने बताए थे, वो जो है पढ़ लीजिएगा। उसमें से रिपारेशन जिसको बोलते हैं, हर्जाना के लिए भी एक कॉज हो सकता है, डिफेंस तो हो ही सकता है, जो मैंने यहाँ पे दिया है कि self defence, to seek compensation of injury and to punish a wrong doer, ये 3 ह्यूगो ग्रोटियस ने दिया था। लेकिन बाकी यदि देखेंगे तो आ, मतलब war should be last resort, just cause होना चाहिए, और इवन वॉर होने के बाद भी कुछ चीज़ों को नहीं करना, ऐसे बॉडी म्यूटिलेट करना, इज्जत नहीं देना जो प्रिजनर ऑफ वॉर है उनको सेफ सेफ्टी नहीं देना, और बर्बरता करना या केमिकल वेपन या other weapon of mass destruction को यूज करना, जो जिनेवा कन्वेंशन है उसको वायलेट करना। तो वॉर तो ठीक है होना ही नहीं चाहिए, लेकिन यदि होता है तो जस्ट कॉज से हो और जस्ट वे में हो। ये जो दो थॉट है कि वॉर जो है जस्ट कॉज के लिए हो, वो just just in jus ad bellum है, जो ग्रीक लैटिन फ्रेज है, और वॉर हो तो जस्ट तरीके से हो, वो जस्ट इन बेलो है। इन दोनों टर्म और उसके मीनिंग को भी थोड़ा पढ़ लीजिएगा। सो ओके डियर स्टूडेंट, ये तो बहुत थकाने वाला पूरा एक्सरसाइज है, क्योंकि मोर देन 1 आवर बकबक मुझे करना पड़ा और मैं लास्ट में थकता चला गया, इसलिए मैं बहुत कुछ मैंने बोला भी नहीं जो मेरी बोलने की इच्छा थी, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि मैंने बहुत सारी इसमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन लिखा है और बोला है, तो मेरे सभी स्टूडेंट को सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए ये वीडियो बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा। और इस तरीके से मैं आपको एक तरीका भी बताता हूं कि पास्ट ईयर पेपर को कैसे आप जो है यूज़ कर सकते हैं।
Thanks for watching. और यदि आप NET/JRF के टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इंटरेस्ट अपना जो है यहाँ व्यक्त कर सकते हैं, फिर आपको बताया जाएगा किस तरीके से आप ज्वाइन कर सकते हैं, वेरी एट नॉमिनल कॉस्ट। और ये जर्नी बहुत ब्यूटीफुल हो सकती है यदि अभी भी आप इसको ज्वाइन करें। 3 महीने बाकी हैं दिसंबर में एग्जाम के लिए, और इस तरीके से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। मिलेंगे एक और थीम को लेके, तब तक के लिए विदा।